हे स्टुडेंट्स क्या आप जानते हैं कि हम हमारे आस पास की दुनिया को कैसे समझ पाते हैं आप कहोगे हमारे ब्रेन की हेल्प से बिल्कुल सही बड़ स्टुडेंट्स अकेला ब्रेन ये सब काम नहीं कर सकता हमारे brain के पास तो एक पूरी team होती है जिसकी help से हम हमारे आसपास की दुनिया को समझ पाते हैं और brain की हमारी पूरी team को science की language में बोलते हैं sense organs जैसे की I, दोस्तों इसी की help से तो आप अपने classroom में लगे हुए blackboard पर लिखे हुए words को देख पाते हैं जब आप उन words को देखेंगे तब ही तो आप अपने brain की help से उन्हें समझ पाएंगे न दोस्तों और जब आपकी class का period over होता है तो आपको एक sound सुनाई देती है और दोस्तों उस bell की sound आप अपने ear से ही तो सुनते हैं और जब आपका lunch time होता है तो आप अपना tasty गरम food जब बहार निकालते हैं सबसे पहले आप उसे smell करते हैं अपने nose की help से और जब आप अपने food को अपने mouth में डालते हैं तो आपकी जो tongue है उसी से आपको अपने food का real taste पता लगता है बट रुकिए कहीं बार जो हमारा food है बहुत ज़्यादा गरम होता है और जब हम उसे हाथ लगाते हैं तो हम एकदम से अपना हाथ पीछे कर लेते हैं बिकोज हमारे हाथों में जो इस skin है ये sense कर लेती है कि ये बहुती गरम object है बहुती होट है इसे touch करेंगे तो हमें नुकसान हो सकता है तो दोस्तों ये total 5 sense organs हमें हमारे daily life में कितने काम हाती हैं इसकी help से हम अपने आस पास की beautiful दुनिया को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं बट दोस्तों इन सभी 5 sense organs में से eye एक बहुती important part है हमारी body का दोस्तों हम अपनी daily life में maximum चीज़ों को अपनी eyes ही recognize कर लेते हैं जैसे कि अभी आप ही video देख रहे हैं तो आप खुछ सोची आप अपने कितने sense organs का यूज़ कर रहे हैं सबसे पहले most important आप अपनी eye का यूज़ कर रहे हैं आप मुझे देख पा रहे हैं और आप अपनी ears का यूज़ कर पा रहे हैं because आप मेरी audio सुन रहे हैं उसके बाद क्या आप अपनी nose का यूज़ कर रहे हैं नहीं tongue बिलकुल नहीं touch ये भी नहीं तो देखा दोस्तों maximum situations में हमारी जो eye है वो हमारे बहुत काम होती है अब eye इतना important organ है हमारी body का तो इसके बारे में हमें जाना बहुत ही ज़रूरी है तो दोस्तों eye ये camera की तरह होती है जिसमें एक lens और बहुत सारे parts लगे होती है बटे parts क्या होती हैं कैसे काम करती हैं इसे हम next lecture में study करेंगे so see you there I am sure students आपको ये lecture बहुत ही पसंदाया होगा तो अगर आप अपने हर concept को इतने ही मज़ेदार और interesting तरीके से clear करना चाहते हैं तो download कीजिए हमारी PewStack app जहां पर आपके लिए और भी बहुत सारे options available हैं जैसे की sample papers, back exercise solutions, written answers and much more So what are you waiting for? Download the app now